क्या आप भी दोस्तों YouTube के लिए वीडियोस बनाते हो, मतलब ही आपका YouTube पे चैनल है, तो दोस्तों आज का सेशन आपके लिए है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम श्रेयांश बाठिया है और आप देख रहे हो बांठिया ट्रेनिंग एंड कंसल्टेंसी। और आज हम देखने वाले हैं कि मैं मेरे वीडियोस YouTube के लिए किस तरीके से एडिट करता हूं। बहुत से लोगों ने ये पूछा है कि मैं अपने वीडियोस किस तरीके से एडिट करता हूं YouTube के लिए। तो आज के सेशन में हम ये स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट ट्यूटोरियल देखने वाले हैं, जिसमें हम video editing, audio editing, colour correction, noise removal, इस तरीके की सारी चीजें देखने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो आखिरी तक ये वीडियो देखिएगा दोस्तों। तो चलिए फिर बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं और देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, video editing के लिए davinci resolve use करता हूँ। davinci resolve 17 का एक free वर्जन आता है, वो यूज़ करता हूँ एडिटिंग के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया है। अब चलिए देखते हैं किस तरीके से मैं कंप्लीट एडिटिंग यहाँ पर करता हूँ और स्टेप बाय स्टेप फास्ट में समझ लेते हैं कि कौन कौन से ऑप्शंस मैं यूज़ करता हूँ और किस तरीके से यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर जैसा ही आप एक प्रोजेक्ट बना लेते हो, जैसा मेरे प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पर अभी डेमो है। अब यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो अलग अलग टैब्स दिए हुए हैं। तो अभी के लिए मैं देखिए यहाँ पर एडिट टैब में हूँ। तो एडिट टैब में आने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया पूल, मतलब ही आपको जो भी मीडिया एडिट करनी है, इमेजेस या फिर आपके वीडियोस, तो यहाँ पर एडिट करने के लिए उसको इनपुट देना है। तो किस तरीके से ऐड करेंगे, तो कंट्रोल और आई करके इंसर्ट कर लेना है आपको जो भी वीडियो चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मुझे ये वाला वीडियो चाहिए, तो मैं इसे करता हूँ ओपन। अब यहाँ पर देखिए ये क्लिप आ गई है। अब यहाँ पर मैं राइट क्लिक करके insert selected clip to timeline click कर देता हूँ और ये बाकी सब स्टैंडर्ड सेटिंग है, इसे करता हूँ क्रिएट। अब देखिए जैसा ही मैं क्रिएट कर देता हूँ तो मेरी ये जो वीडियो क्लिप है पुरानी, तो ये 31 सेकेंड्स की क्लिप है। जानबूझ करके मैंने छोटी क्लिप यहाँ पर ली है हमें समझने के लिए कि किस तरीके से हम एडिट करेंगे। तो यहाँ पर ये आ चुकी है। अब यहाँ पर लेफ्ट और राइट में देखिए ऊपर आपको वीडियो दिख रहा है और नीचे आपको वो ऑडियो फाइल नज़र आ रही है। तो आपको ऑडियो फाइल और वीडियो को अलग अलग एडिट करने का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। सबसे पहले हम बेसिक ऑडियो की एडिटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये ऑडियो की जो वेव्स है यहाँ पर चले जाना है नीचे और यहाँ पर राइट क्लिक करना है इसके ऊपर। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखिए क्लिप एट्रीब्यूट्स है। क्लिप एट्रीब्यूट्स में यहाँ पर बाकी सब स्टैंडर्ड रखना है, मैं इसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं करता। मगर यहाँ पर एक चीज़ इंश्योर ये करनी है कि आपको हमेशा स्टीरियो रखना है। और स्टीरियो अगर आपका नहीं है, मोनो है मान लीजिए, तो मोनो में सिर्फ एम्बेडेड चैनल 1 आएगा। स्टीरियो आप जैसा ही करते हो वैसा ही देखिए आपको एम्बेडेड चैनल 2 या एम्बेडेड चैनल 1 को सेलेक्ट कर लेना है, सो that आपके राइट ईयर में भी सुनाई दे अगर कोई हेडफोन यूज़ करता है तो। तो ये इंश्योर करने के बाद मैं करता हूँ इसे ओके। उसके बाद यहाँ पर फिर से मैं राइट क्लिक करके इसे नॉर्मलाइज करता हूँ।
नॉर्मलाइज करने के बाद देखिए इस तरीके से नॉर्मलाइज हो गया। मैं थोड़ा जूम आउट करता हूँ। देखिए यहाँ पर जूम इन जूम आउट करने के लिए ऊपर ऑप्शन है। अब यहाँ पर जूम आउट करने के बाद आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर जाता हूँ इंस्पेक्टर में। इंस्पेक्टर में जाना है ऑडियो में। ऑडियो में जाने के बाद देखिए मैं ऑडियो इसका बढ़ाता हूँ, इसका वॉल्यूम मैं बढ़ाता हूँ। तो वॉल्यूम बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोगों के वीडियोज़ में उनके वॉल्यूम ही सही नहीं होते, तो आपके हिसाब से आप इसका वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। अभी के लिए मुझे ये सही लग रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पर इक्वलाइज करता हूँ। इक्वलाइज में देखिए बैंड 2, बैंड 3 और बैंड 4 मैं ऑन करता हूँ। बैंड 4 को अभी के लिए बैंड 4 ऑन होने के बाद बैंड 3 को +12 डेसिबल तक लेके चले जाता हूँ और यहाँ पर देखिए इसे छोड़ देता हूँ और अब मैं बैंड 4 को डिसेबल कर देता हूँ। तो इस तरीके से मेरा ऑडियो एडिटिंग का बेसिक स्टार्टिंग ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पर मेरी ऑडियो एडिटिंग मेरी ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ पर हम देखते हैं किस तरीके से मैं वीडियो को कट करता हूँ या क्या क्या हम कर सकते हैं। तो अब देखिए मान लीजिए मुझे ये वाला जो पार्ट है ये नहीं चाहिए। देखिए एग्जाम्पल के लिए हम सारी चीज़ें देख रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ब्लेड ली और ब्लेड से यहाँ पर क्लिक कर दिया टाइमलाइन के ऊपर और यहाँ पर वापस से मैं टाइमलाइन पे चले जाता हूँ और यहाँ पर ब्लेड से कट कर देता हूँ। तो अब मान लीजिए मुझे ये बीच वाला पार्ट नहीं चाहिए, तो देखिए मैं कर्सर सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पर और इसे सेलेक्ट करके कीबोर्ड पर डिलीट प्रेस कर देता हूँ। तो देखिए ये डिलीट हो गया। अब यहाँ से और ये देखिए एब्रप्टली नज़र आ रहा है, तो इसको किस तरीके से मैं इफेक्ट्स देता हूँ सो that ये वीडियो मर्ज हो जाए। तो यहाँ पर देखिए ऊपर लेफ्ट हैंड साइड में इफेक्ट्स लाइब्रेरी आपको दिया हुआ है। इफेक्ट्स लाइब्रेरी पे आपने क्लिक कर देना है। इफेक्ट्स लाइब्रेरी पे क्लिक करने के बाद देखिए वीडियो ट्रांजिशन पे चले जाना है। वीडियो ट्रांजिशन पे देखिए अनेक आपको ट्रांजिशन इस तरीके से मिलेंगे। मेरा जो ऑल टाइम फेवरेट है वो क्रॉस डिसॉल्व है, इसलिए मैं क्रॉस डिसॉल्व को पिक एंड ड्रॉप करूंगा यहाँ पर। तो देखिए पिक एंड ड्रॉप करने के बाद मेरा ये यहाँ पर आ चुका है। तो आप देखिए किस तरीके से ये दिखता है। तो ये बहुत साइलेंट भी है और ज़्यादा समझ में भी नहीं आता। तो ये हो गया दोस्तों video editing के वक्त आप जो दो क्लिप्स को ऐड करते हो तो वीडियो ट्रांजिशंस की बात। अब वीडियो ट्रांजिशन तो हमारे डल चुके हैं। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पर लोअर थर्ड चाहिए, तो किस तरीके से, तो यहाँ पर देखिए टाइटल्स पे क्लिक कर देना है और टाइटल पे क्लिक करने के बाद देखिए लेफ्ट लोअर थर्ड आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर फ्यूजन टाइटल्स भी आपको मिलते हैं। देखिए clean and swipe lower third है आपको यहाँ पर मिलता है और अनेक ऐसे इस तरीके से free में यहाँ पर लोअर थर्ड्स आपको मिल जाते हैं। अभी के लिए मान लीजिए मुझे ये वाला लोअर थर्ड यूज़ करना है, तो देखिए सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर टाइमलाइन पे ऊपर ऐड कर देता हूँ। तो देखिए इस तरीके से ये आएगा और ये प्ले होगा, ठीक है, और जो भी उसका ड्यूरेशन है। अब जनरली स्टैंडर्ड ड्यूरेशन इसका 5 सेकेंड्स का होता है। अब चलिए हमें इसे एडिट करना है, तो किस तरीके से हम एडिट करेंगे इस टेक्स्ट को। तो यहाँ पर देखिए वो टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट कर लेना है जो पिक एंड ड्रॉप आपने किया था और बाद में इंस्पेक्टर पे क्लिक कर देना है। तो इंस्पेक्टर पे आप जैसे ही क्लिक कर दोगे वैसे ही देखिए आपको ये टेक्स्ट एडिट करने के लिए ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर आप कुछ भी डाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अभी मुझे मेरा नाम डालना है, कुछ कुछ वीडियोज़ में मैं ये भी यूज़ करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अभी के लिए मुझे ये फॉन्ट यूज़ करना है और देखिए अभी इस तरीके से मैं कर देता हूँ, इसे सेंटर में ले लेता हूँ सो that मुझे नज़र भी आए मैं क्या एडिट कर रहा हूँ वो। अब किस तरीके से आपको ये फॉन्ट का कलर चाहिए तो कलर आप आपकी मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से पिक एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको कोई पर्टिकुलर कलर ही चाहिए तो पिक एंड ड्रॉप आप कर सकते हो, या फिर यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हो। For example red colour select करना है तो मैंने रेड कलर सेलेक्ट कर लिया है। अब साइज इसकी मैं बढ़ा सकता हूँ देखिए, या फिर छोटी भी यहाँ से कर सकता हूँ। लाइन स्पेसिंग भी आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हो, एंकर भी इसका डिसाइड कर सकते हो। उसके बाद लाइन की विड्थ कितनी होनी चाहिए, और ये जो कलर का बैकग्राउंड दिया हुआ है देखिए यहाँ पर ट्रांसपेरेंट दिया हुआ है, तो यहाँ पर ये कलर भी आप चेंज कर सकते हो। और फिर RGB भी आपको दिया हुआ है अगर आपको कोई स्पेसिफिक कोड का ही चाहिए तो। अभी के लिए मान लीजिए मुझे इस तरीके से ही चाहिए, तो अब यहाँ पर देखिए मैं प्ले करके देखता हूँ और जानबूझ करके इस ऑडियो को मैं यहाँ से देखिए म्यूट कर देता हूँ। म्यूट करने की वजह से क्या होगा कि आपको कोई भी आवाज़ यहाँ पर सुनाई नहीं देगी, क्योंकि ऑडियो ट्रैक मैंने म्यूट कर रखा है अभी के लिए, सो that हमारे जो रिकॉर्डिंग में कोई भी इशू ना क्रिएट हो। तो चलिए, तो देखिए इस तरीके से ये श्रेयांश बाठिया करके लिख करके आ रहा है और ऑटोमेटिकली चले भी जा रहा है। तो इस तरीके से आप टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हो। अब ये हो गया दोस्तों अपना बेसिक एडिटिंग। अब यहाँ पर कलर एडिटिंग मैं किस तरीके से करता हूँ चलिए ये देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए अपनी दो क्लिप्स है। अब यहाँ पर नीचे देखिए दोस्तों फ्यूजन वाला टैब है, तो फ्यूजन वाले टैब पे आपने क्लिक कर देना है। फ्यूजन वाले टैब पे जैसा ही आप क्लिक करते हो वैसा ही देखिए यहाँ पर ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट वाला एक आता है ऑप्शन जो एक नोड ऐड कर देता है। देखिए जैसा ही मैंने क्लिक कर दिया एक ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट वाली नोड ऐड हो गई है। अब यहाँ पर मैं उसको फिल्टर्स दे सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मान लीजिए मुझे गामा बढ़ाना है सो that brightness बढ़े मेरे वीडियो की, तो देखिए इस तरीके से मैं गामा बढ़ा देता हूँ। तो मान लीजिए अगर मेरी रिकॉर्डिंग में भी इतना अच्छा मेरा चेहरा नज़र नहीं आ रहा है ब्राइटनेस की वजह से, तो यहाँ पर एडिटिंग में मैं बड़े ही आराम से बढ़ा सकता हूँ ब्राइटनेस को। तो देखिए अभी के लिए मान लीजिए मुझे इतना ही रखना है तो मैंने इतना कर लिया। अब ब्राइटनेस भी मैं बढ़ा सकता हूँ, मगर ब्राइटनेस ओवरऑल वीडियो की ब्राइटनेस बढ़ा देता है, तो मैं ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहता इसे, तो अभी इतना ही मैंने बढ़ाया है। फिर कॉन्ट्रास्ट भी आप हल्का सा बढ़ा सकते हो अगर आप चाहते हो तो। तो इस तरीके से मैंने मेरे पूरी वीडियो की एडिटिंग भी कर ली है जिस तरीके से वो दिखना चाहिए वो। अब यहाँ पर फिर से चलते हैं हम एडिट टैब पे। अब यहाँ पर एडिट टैब पे चलने के बाद आप देख सकते हो, देखिए यहाँ पर मैं प्ले करता हूँ इसे, कलर में आपको डिफरेंस नज़र आ रहा होगा। ये वाली क्लिप ब्राइट हुई है और ये वाली जो क्लिप है सेकंड क्लिप हमारी डार्क हो गई है, क्योंकि हमने कलर एडिटिंग यहाँ पर नहीं की है। तो जानबूझ करके मैं इसे ऐसा ही रखना चाहता हूँ फॉर एग्जाम्पल। तो चलिए इसे एज it is ही हम रखते हैं। अब मान लीजिए कोई चाहता है कि उसके वीडियो की बिगिनिंग उसे डिलीट करनी है, तो किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए कर्सर को इस तरीके से आखिरी में लाना है, ये सिंबल आ जाएगा। देखिए ये बहुत छोटा सा एक सिंबल आ रहा है यहाँ पर, उस सिंबल को पकड़ करके ड्रैग कर दो तो ये आपका क्रॉप होता चला जाएगा, डिलीट होता चला जाएगा। तो अब जनरली मैं इस तरीके से एडिटिंग नहीं करता, अगर मुझे बिगनिंग भी डिलीट करनी है तो भी मैं यही से स्प्लिट करके उसे करता हूँ। अभी के लिए मैं Ctrl Z कर देता हूँ क्योंकि मुझे कोई भी कट नहीं करना है। अब यहाँ पर अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा पहले, तो यहाँ पर जब हमने क्लिप बीच वाली डिलीट कर दी थी तो ऑटोमेटिकली दोनों क्लिप्स ऐड हो गई थी, मतलब एक दूसरे को चिपक गई थी। तो किस तरीके से वो हुआ, तो ये हुआ दोस्तों ये ऑप्शंस के वजह से। तो देखिए ये स्नैपिंग टूल है और ये लिंक्ड सेक्शन है, मतलब ही ऑटोमेटिकली वो लिंक होते रहेगा और स्नैप होता रहेगा। स्नैप होना मतलब ही क्या है, अब फॉर एग्जाम्पल मैं देखिए कर्सर लेता हूँ और यहाँ पर देखिए ये वाली क्लिप को मैं इस तरीके से दूर कर देता हूँ, तो अब भी ये दूर है। अब इसे स्नैप करना मतलब क्या, ऑटोमेटिकली देखिए वो जुड़ जाना, जहाँ पर जॉइंट है वहाँ पर ऑटोमेटिकली जुड़ जाना, मतलब इसे स्नैप होना कहते हैं। तो ये हो गए अपने कुछ ऑप्शंस दोस्तों। अब उसके बाद चलते हैं हम ऑडियो एडिटिंग में। तो ऑडियो एडिटिंग में एडिशनल फीचर्स भी हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने अभी तक बेसिक एडिटिंग देख ली है जहां पर हम कट कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं हमारे वीडियोस को। उसके बाद हमने टेक्स्ट ऐड करना समझ लिया, उसके बाद हमने वीडियो की कलर करेक्शन समझ ली। ऑडियो एडिटिंग में भी हमने बेसिक ऑडियो एडिटिंग जो फंडामेंटल होती है, जहां पर आपको आपके क्लिप का ऑडियो इंक्रीज करना होता है, तो वो भी हमने देख लिया। अब चलते हैं हम लोग डायरेक्टली ऑडियो इफेक्ट्स पे, मतलब ही ऑडियो इफेक्ट्स पे। तो यहाँ पर देखिए मैं दो वाले फिल्टर्स सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ, मैंने पहले के वीडियोस में भी बताया है। तो ये पहला है डी हमर, जहाँ पर हमिंग नॉइज होता है। तो देखिए इसे ड्रैग करना है और यहाँ पर प्लेस कर देना है, इमीडिएटली वो वहाँ पर आपके पूरे के पूरे ऑडियो में लग जाएगा, इंप्लीमेंट हो जाएगा, ऑटोमेटिकली वो ऑन हो जाता है। और मैं कर देता हूँ इसे क्लोज क्योंकि वो लग चुका है। अब यहाँ पर नीचे noise reduction करके एक ऑप्शन है, noise reduction पे मैं क्लिक करता हूँ। अब देखिए noise reduction में दो ऑप्शन है, एक मैनुअल है, एक ऑटो स्पीच मोड है। तो जनरली मैं ऑटो स्पीच मोड ही यूज़ करता हूँ सो that मुझे ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, और इनका ऑटो स्पीच मोड में noise reduction काफ़ी अच्छा है, मेरे सारे वीडियोस में आप देख ही रहे होंगे, तो इसलिए मैं यही यूज़ करता हूँ। और अब कर देता हूँ इसे क्लोज। तो यहाँ पर मेरा noise reduction का काम भी कंप्लीट हो चुका है। एंड फाइनली अब इसको बेसिक video editing complete होने के बाद अब मैं डायरेक्टली इसे रेंडर कर देता हूँ, मतलब ही डिलीवर करता हूँ। अब डिलीवर पे जाने के बाद आप यहाँ पर देखिए ऊपर YouTube 1080p वाला ऑप्शन आपको बाय डिफॉल्ट मिलता है, यहाँ पर चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर डेमो मान लीजिए मुझे फाइल का नाम रखना है, ब्राउज कर लेनी है, उसकी लोकेशन आपको कहाँ सेव करना है। मान लीजिए ये मेरा फोल्डर ही है फाइनल फाइल्स का, तो यहाँ पर मैं सेव कर देता हूँ इसे। उसके बाद रेजोल्यूशन मुझे फुल HD लगती है तो ये फुल HD है। मेरी रिकॉर्डिंग का फ्रेम रेट 30 ही होता है, इसीलिए यहाँ पर 30 आपको नजर आ रहा है। फॉर्मेट आप क्विक टाइम भी रख सकते हो या फिर MP4 भी ले सकते हो, दोनों भी YouTube पे अपलोड हो सकती है, मगर मैं क्विक टाइम ही इसे फंडामेंटल बेसिक ही रखता हूँ। आपका वीडियो कोडेक कौन सा यूज़ करना है आपको, तो आप इतने सारे कोडेक यूज़ कर सकते हो, मगर मैं H.264 ही यूज़ करता हूँ क्योंकि वो डिफ़ॉल्ट भी है और सबसे अच्छा भी होता है। ऑडियो में जो एक ट्रैक है हमारा वही है, उसके बाद ऑडियो कोडेक AAC ही होना चाहिए। अब यहाँ पर ऐड टू रेंडर क्यू यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसा ही ऐड टू रेंडर क्यू करता हूँ, यहाँ पर देखिए राइट साइड में आपको रेंडर क्यू नज़र आ रही है। अब रेंडर क्यू में ये आ गया है जॉब। अब इसे रेंडर ऑल क्लिक कर देता हूँ तो ये रेंडर होना स्टार्ट हो गया और कुछ ही सेकेंड्स में ये रेंडर हो जाता है, क्योंकि मेरे पीसी की क्वालिटी मतलब ही कॉन्फ़िगरेशन बहुत हैवी है तो ये बहुत फास्ट होता है। अब देखिए यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए ये वीडियो हम प्ले करके देखते हैं कि किस तरीके से एडिट हुआ है। तो देखिए दोस्तों, मैंने ये वीडियो VLC media player में ऐड कर लिया है। इसे फुल स्क्रीन कर देता हूँ और चलिए अब इसे प्ले करके देखते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों, कलर ग्रेडिंग में भी कितना बड़ा फर्क पड़ गया है। तो इस तरीके से ये फाइनल प्रोडक्ट हमारा बन जाता है और इसी तरीके से मैं एडिटिंग करता हूँ। आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको भी ये सॉफ्टवेयर बहुत फायदेमंद रहने वाला है। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा जरूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके के इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हमेशा पहुंचाया करें। Thank you.